नमस्कार दुस्तों सौगत है आपका AKTM Education YouTube चैनल पर दुस्तों आप मैं से काफी सरे स्टूरेंट लगातार कमेंट करके पूछ रहे थे कि उत्तर प्रदेश कंबाइंड इंटरेंस टेस्ट याईनि कि UPCET 2021 का जो एक्जाम डेट है वो कहा रहने वाला है कुछ लोगों का डाउट ये भी था कि UPCET 2021 की काउंसिलिंग कब से सुरू हो जाएगी और कुछ लोगों ने ये भी पूछा था कि इसका एडिमिस्टन वगारा कब तक कम्प्रीट हो जाएगा तो आज किस वीडियो में आपके इन ही सवालों का जवाब देने की मैं कोशिस करूँगा साथ ही यहाँ पर मैं आपको एक All India Council for Technical Education यानि की AICTE के तरफ से जारी किया गया ओफिसल नोटिस भी दिखाऊंगा तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो फिलहाल अगर आप इस ऑफिसल वेबसाइट को खोलेंगे और यहाँ पर इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे की उराएंगे तो आपको यहाँ पर एक चीज़ दिखाई देगी जो कि मैं आपको बतना चाता हूँ कि पहले बिल्कुल लास्ट में लिकर के आता था कि 18 मैं को आपका एक्जाम करवाय जागा जो कि सबसे पहले आपका बताय गया था लेकिन अब उस अपडेट को यहाँ पर से हटा दिया गया है यानि कि अब आपकी एक्जाम जिट जो है चेंज हो गई है साथ ही एक बात और मैं आपको बता दूँ कि अभी 6 जुलाई तक आप एके UPCET का फॉर्म भर सकते हैं यानि कि इस बात से क्लियर है कि जुलाई के महिने में आपका एक्जाम नहीं होगा तो एक्जाम कब हो सकता है चलिए इस बात पर हम चर्चा करते हैं अब दूस्तों आप अपनी स्क्रीन पर एक नोटिस को देख पा रहेंगे जिसको All India Council for Technical Education की तरफ से रिलीज किया गया है दूस्तों यह आपका जो नोटिस है वो अकेडमिक कलेंडर यानि कि एकडमिक ये 2021 और 22 यानि कि 2021 के लिए खासकर जारी किया गया है चलिए देखते हैं से देखे दूस्तों इन्होंने यहाँ पर एक चीज मिंसन किया है कि लास्ट डेट फार कंपलिशन और फर्स्ट राउंड आफ कांसलिंग एडमिशन फार एलोट्मेंट आफ सीट्स यानि कि इनका कहना है कि 2021 की सेसन में जितने भी टेक्निकल कॉलेज है वहाँ पर एडमिशन के लिए जो कांसलिंग का पहला सेसन है वो आपको 31 अगस्त तक कंप्लिट करना पड़ेगा यह कॉलेज को इन्होंने कहा है साथिस्तो एक बात और ही यहाँ पर सेकंड राउंड की कांसलिंग के लिए इन्होंने 9 सितंबर की डेट दी हुई है और जो आपकी लास्ट डेट है एडमिशन की वो 15 सितंबर 2021 की सुनों ने यहाँ पर बताय गया है अब इस बात का क्या मतलब निकलता है मैं आपको बताता हूँ दोस्तों AICT EK एकॉर्डिंग अगर आप चलेंगे तो फिर आपको अगस्त महिने में एक्जाम करवाना पड़ेगा जो की लगभग मुझे रग रहा है कि अगस्त महिने में ही आपका एक्जाम हो जागा खासकर UPCET का वो भी 15 अगस्त के बाद में अगर अगस्त में आपका एक्जाम हो जागा तो फिर सितंबर महिने में आपकी काउंसलिंग भी सुरू हो जागी और सितंबर के लास तक आपकी खतम हो जाएगी ऐसे में अक्टूबर के महिने में आपका जो एडिमेशन का पोसेस है वो लगभग कंप्रीट यहां पर हो सकता है हलाकि जैसे ही कोई भी ऑफिसल अपडेटी रिलीज किया जाएगा हम आपको जरूर बताएंगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने बेल आकोन को दबाने ताकि वो कोई भी अपडेट आपसे मिस ना होने पाए इसके लापत तो डिस्किप्शन बाक्स में आपको हमारे इस्टाग्रम और टेलीग्रम चैनल का लिंक भी मिल जाएका आप वहाँ पर भी हमको जरूर फॉलो करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद वीडियो को सब्सक्राइब